हेलो स्टूडेंट्स, तो आज मैं बात करने वाला हूँ percent, जो कि एक लैटिन वर्ड परसेंटम से लिया गया है। Percent दो वर्ड से अगर इसे हम डिवाइड करें तो वहाँ से हमें दो वर्ड मिलते हैं। एक मिलता है पर, पर यानी होता है प्रति, एंड सेंट मीन्स होता है हंड्रेड, यानी कि हमें प्रति हंड्रेड को ही percent बोलते हैं। मान लेते हैं अगर हमारे पास कोई एक ऑब्जेक्ट है जिसमें टोटल हंड्रेड पार्ट हैं, उसमें से अगर हमारे पास हमने फाइव पार्ट को कलर्ड कर दिया है तो वो फाइव percent कलर्ड पार्ट कहलाएंगे। तो इस तरीके से percent की आज हम बात करेंगे। तो चलिए अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और percent के यूजेस की बात करते हैं। Percent के यूजेस की अगर हम बात करें तो इसका सबसे ज़्यादा यूजेस हमारे डेली लाइफ में ही है, और अगर हम अपने सिलेबस या बुक की बात करें तो वहाँ पर भी percentage के बहुत ज़्यादा यूजेस होते हैं और कई प्रकार से क्वेश्चन वहाँ पर हम करते हैं। तो अगर हम बात करें डेली यूजेस की तो हमारे पास कुछ इस टाइप से, जैसे आपने मार्केटिंग से रिलेटेड देखा होंगे, देखे होंगे अमेजान, फ्लिपकार्ट यानी और ढेर सारी वेबसाइट्स हैं जो हमें सेलिंग करती हैं, वो हमेशा या फिर यह कहें कि बार बार ऑफ़र गिफ्ट करती हैं कि थर्टी percent का ऑफ़र है, फोर्टी percent का, फिफ्टी percent का, सिक्सटी percent का, इस तरीके से वो ऑफ़र देती हैं। तो जब हम किसी भी ऑब्जेक्ट को देखते हैं थर्टी, फोर्टी या फिफ्टी percent जो कुछ भी percent हो, तो उसका percent हम कैसे निकाल लें। अगर हम मोबाइल पर कोई चीज़ सर्च कर रहे हैं, बोल दिया वहाँ पर कि हमें थर्टी percent यहाँ पर छूट है, तो क्या हम वहाँ पर तुरंत कैलकुलेट कर लेते हैं कि इसका थर्टी percent कितना होगा, यानी कि हमें कितना प्रॉफिट होने वाला है। तो आज हम कुछ इसी तरीके से बात करेंगे कि हम किसी भी प्रकार के <coughs> ऑब्जेक्ट के प्राइस को देखें और उसमें दी गई छूट को देखें और वहाँ पर उन्हें हम तुरंत कैलकुलेट करके बता दें या फिर जान लें कि हमें कितना छूट मिलने वाला है। अगर हम इसके ट्रेडिशनल की बात करेंगे तो किसी भी नंबर का percent भी नंबर का percent निकालना है। मान लेते हैं कि अगर हमें निकालना है हंड्रेड percent ऑफ ट्वेंटी फाइव, अगर हम ट्रेडिशनल मेथड की बात करें तो हंड्रेड percent ऑफ ट्वेंटी फाइव, तो हम हंड्रेड लिखेंगे, percent के स्थान पर लिखते हैं हम वन अपॉन हंड्रेड, ऑफ यानी मल्टीप्लाई और ट्वेंटी फाइव है तो twenty five, zero double zero double cancel, twenty five one जा कितना होता है ट्वेंटी फाइव, यानी कि कोई भी चीज़, कोई भी अमाउंट होता है, कोई भी क्वांटिटी होती है, वो खुद का हंड्रेड percent होती है। तो ये हमारा ट्रेडिशनल तरीका हुआ, यानी कि जो हम स्कूल में जो पढ़ाया जाता है उस तरीके से हम percentage को निकालते हैं। चलिए अगर हम इसकी और बात करें, कुछ और एग्जांपल ले लें। अगर मुझे निकालना है 25 percent ऑफ 25, अगर हमें इसे निकालना है तो ट्रेडिशनल तरीका क्या होगा कि 25 फाइव इंटू वन अपान हंड्रेड करें, ऑफ यानी मल्टीप्लाई 25, 25 वन जा 25, 25 फोर जा होगा आपका 100, और बचा कितना 25 वन जा 25 अपान आपका हो जाएगा 4। और फिर इसको हम डिवाइड करेंगे तो फोर वन जा फोर, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, बचा वन, डेसिमल लगाएंगे, फोर टू जा एट और फोर फाइव जा ट्वेंटी, यानी कि इस प्रकार से सिक्स पॉइंट टू फाइव हमारा आंसर आएगा। तो ये हमारी ट्रेडिशनल तरीके हुए। इन्हीं में से अगर हमें ओरल ही इनका आंसर बताना हो तो हम इन्हीं में से ठीक से अगर ऑब्जर्व करते हैं तो हमें एक नया तरीका मिलता है जिससे हमें ये सब करने की जरूरत नहीं होगी और हम ओरली यानी कि किसी भी नंबर को देखेंगे और उसका percent तुरंत बता देंगे। तो चलिए हम इसको ठीक से ऑब्जर्व करते हैं कि कैसे हम किसी भी नंबर का या फिर किसी भी प्रकार की प्राइस दी हुई है उसका अगर percent निकालना है तो कैसे हम बिना रफ पेन के निकाल सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर आपको ध्यान देना है। <clears throat> यहाँ पर percent यानी प्रतिशत का जो सिंबल होता है इसकी वैल्यू होती है वन अपॉन हंड्रेड। अगर इधर हंड्रेड में है या फिर इधर हंड्रेड है तो हम किसी भी तरफ के हंड्रेड को इस हंड्रेड से कैंसिल कर सकते हैं। तो अगर यहीं पर एक एग्जांपल हम ले, अगर मुझे कहीं दिया गया है hundred percent of four thousand eight hundred, तो ये आपका हो जाएगा hundred multiply one upon hundred multiply forty eight hundred. तो ये जो डबल जीरो चाहे हम इससे इसको कैंसिल कर दें और चाहे इसको इससे कैंसिल कर दें, तो हम दो में से किसी भी एक नंबर को कैंसिल कर सकते हैं। तो इसका मतलब मैं क्या आपको बता रहा हूं कि अगर percent आपको निकालना है, किसी भी नंबर का अगर आपको percent निकालना है, तो जो चीज़ हम यहाँ पर कट कर रहे हैं, जो चीज़ हम यहाँ पर कट कर रहे हैं उस चीज़ को हम यहाँ पर कट नहीं करेंगे, उसे हम डायरेक्टली यहीं से कट कर देंगे। इसकी वैल्यू आएगी वन अपॉन हंड्रेड है, तो इसी को कैंसिल कर दिया और इधर डबल जीरो को कैंसिल कर दिया, बचा क्या कुछ नहीं, फोर्टी एट वन जा आपका हो जाएगा फोर्टी एट, डबल जीरो लगा दो, यानी कि फोर थाउजेंड एट हंड्रेड। ये हमने हंड्रेड percent लिया है आपको समझाने के लिए, ताकि आप उस चीज़ को समझ जाए कि मैं कहना क्या चाहता हूँ। एक बार फिर से ध्यान रखिए, कुछ नहीं करना है, ये percent है तो percent को कट करना है। अगर इधर हमें दो ठो जीरो मिल जाते हैं तो इधर कट कर देंगे, और अगर हमें इधर दो ठो जीरो मिल जाते हैं तो इधर का कट कर देंगे। क्या बचा कुछ नहीं, ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव।
तो चलिए अभी जो हमने सीखा उसका हम यूज करते हैं इन एग्जाम्पल से कैसे हम करेंगे। ध्यान दीजिए, हमने जो बताया था कि जो percent है उसको हमें किधर भी डबल जीरो मिलता है उसे कैंसिल कर देना है, बस हो गया। हमें इधर या उधर किसी भी तरफ डबल जीरो मिलता है तो percent के चिन्ह को उस डबल जीरो से कैंसिल कर देना है। फिर इसके बाद क्या करना है, अब इनको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो हम मल्टीप्लाई करने के भी शॉर्ट ट्रिक्स हैं, यानी कि अगर उसे हम ठीक से ऑब्जर्व करें तो हमें क्या मिलता है कि अगर हम इसको डबल कर दें तो हो जाएगा सेवेंटी, इसको हाफ कर दें तो ये आपका फोर्टी नाइन टू जा होता है नाइन्टी एट। अब इनको मल्टीप्लाई करना ईजी हो जाएगा, मतलब इसको हमें मल्टीप्लाई करना तो जीरो तो लास्ट में जीरो वही करेगा, सेवन नाइन जो आपको हो जाएगा सिक्सटी थ्री एंड सेवन फोर जा ट्वेंटी एट प्लस सिक्स आपको हो जाएगा थर्टी फोर, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो अगर हम ठीक से किसी चीज़ को ऑब्जर्व करें तो हम बहुत ही जल्दी उसका आंसर बता सकते हैं, क्योंकि मैथमेटिक्स जो होता है वो बोलता है कि हमें ऐसा करो तो हम फास्ट आएंगे, मतलब हमें बस उन्हें ध्यान से अच्छे से ऑब्जर्व करना आना चाहिए तो हम उन्हें बहुत जल्दी कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर उसको देखते हैं। मैंने क्या होता है कि percent जब हम कट करते हैं तो हमें दो जीरो उसके बदले में चाहिए। Percent अगर हटेगा तो वो दो जीरो लेकर हटेगा, दो जीरो कहाँ मिलते हैं उससे मतलब नहीं है, एक इधर बना एक उधर मिला, बात खत्म हो गई। तो दो जीरो हमें कहीं से मिल सकते हैं, लेकिन दो जीरो लेकर के ही percent हटता है। अब क्या इनको मल्टीप्लाई करना है तो हम इसको डबल कर दें, क्या आ जाएगा फिफ्टी हो जाएगा, इसको हाफ किया ट्वेंटी फोर हो गया। अब इसको मल्टीप्लाई करना है, ट्वेंटी फोर फाइव का कितना होता है वन हंड्रेड ट्वेंटी, जीरो था जीरो आया, बस ये आपका आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से हम वो फास्ट किसी भी नंबर का percent निकालना बहुत जल्दी निकाल सकते हैं। चलिए यहाँ हमें फ्रैक्शन का सॉरी percent निकालना है, देख लेते हैं। Percent हटेगा तो दो जीरो लेकर जाएगा, बात खत्म, वो तो अपना ले गया, बचा क्या थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तीन ठो जीरो था ये लगा देंगे, यानी कि three thirty percent of fifty thousand होगा फिफ्टीन थाउजेंड। तो इस तरीके से हम इनका शॉर्ट ट्रिक्स का उपयोग करके percentage को अच्छे से निकाल सकते हैं। तो अब इसके बाद हम बात करेंगे कि अगर <clears throat> ये जो हमने निकाला ये हो गया हमारा ट्रेडिशनल तरीका, यानी कि जब बुक से सवाल आएंगे हमारे पास तो उन्हें हम रफ पेन या कॉपी में लिखने का तरीका हमारा ये होगा। और अगर हम इस तरीके का उपयोग डेली लाइफ में करते हैं तो थोड़ा सा हमें उन चीज़ों को ऑब्जर्व करना पड़ेगा, अपने दिमाग में बातों को रखना पड़ेगा और हम इजीली कर भी सकते हैं। तो चलिए हम कुछ और एग्जाम्पल लेंगे जिसमें हम ओरली ही उनका आंसर देने का प्रयास करेंगे। तो चलिए इन एग्जाम्पल के साथ साथ हम कुछ और सीखने का प्रयास करते हैं। <clears throat> क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में या एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट में दिया है ten percent of thousand, ten percent of thousand. तो इसका अगर हमें डेली लाइफ में यूज करना है तो हमें थोड़ा सा कुछ चीज़ों का ध्यान देना होगा। सबसे पहले क्या समझना होगा कि ये किस में दिया हुआ है, मतलब थाउजेंड में है, टेन थाउजेंड में है कि लाख में है। अगर ये थाउजेंड में है तो हमें ये भी पता होना चाहिए कि थाउजेंड में कितने जीरो आते हैं। तो अगर हमें इन्हें ओरली करना है तो सबसे पहले हमें ये चीज़ें अच्छे से कंफर्म होना चाहिए कि थाउजेंड में कितने जीरो, टेन थाउजेंड में कितने जीरो, यानी कि टेन थाउजेंड से ऊपर संख्याएं होंगी तो उसमें कितने जीरो होंगे, लाख में कितने जीरो, टेन लाख में कितने जीरो। ये अगर चीज़ें हमारे दिमाग में एकदम से हंड्रेड percent कन्फर्म रहेंगी तो इनका आंसर हम ओरली निकाल सकते हैं। जैसे ten percent of one thousand, thousand में तीन जीरो दो जीरो हट गया, टेन टेन जा हंड्रेड, कितना आ जाएगा आपका आंसर हंड्रेड। तो हम बड़ी ही आसानी के साथ निकाल सकते हैं इनका आंसर, काफ़ी इजी है। फिर से ध्यान देते हैं, फिर क्या निकालना है, ten percent of ten thousand, ten thousand कितने जीरो, चार जीरो, दो जीरो कैंसिल, बचा दो जीरो और टेन का मल्टीप्लाई हंड्रेड से होगा तो हो जाएगा वन थाउजेंड। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा वन थाउजेंड। <clears throat> चलिए अगर इसी के स्थान पर दिया होता twenty percent of ten thousand, twenty percent of ten thousand, वही चीज होता है, वही चीज सेम होगा। क्या होगा कि टेन थाउजेंड में फोर जीरो, दो जीरो हट गया, बचा दो, और ट्वेंटी में एक जीरो, एक जीरो और आ जाएगा, या फिर टू वन या टू, एक है तो टू थाउजेंड हो जाएगा। यानी अगर हम इसको इस तरह की बात करें कि ये से ये कैंसिल, बचा क्या, अगर वन वन जा वन और ये डबल जीरो था, ट्रिपल जीरो आ गया, दो जीरो यहाँ का, एक जीरो यहाँ का, ये एक साथ में आ गया। तो इस तरीके से अगर हमें नंबर्स के पीछे कितने जीरो आते हैं अगर ये कंफर्म होगा तो किसी भी नंबर का हम percentage आराम से निकाल सकते हैं। अच्छा, एक प्रॉब्लम और आपको हो सकती है कि जितनी भी हमने नंबर ली हैं तो काफ़ी इजी दिख रही हैं, तो आप ऐसा भी बोल सकते हैं कि ये सब इजी नंबर का इसलिए इजी है, ऐसा कुछ नहीं है। अगर हम बात करें मार्केटिंग की या डेली लाइफ यूजेस की तो हमेशा नंबर्स इसी प्रकार से आती हैं। वहाँ पर आप देखेंगे किसी भी प्रकार के मटेरियल में twenty percent, fifty percent, thirty percent इसी तरीके से ही हमें ऑफर मिलते हैं, तो हमें उन्हीं का अच्छे से ऑब्जर्वेशन करना चाहिए। और सबसे बड़ी बात क्या होती है कि अगर हम <clears throat> को किसी ने बोला कि find the percentage of seventy five thousand, अगर ऐसे उसी नंबर दे दिया और अगर हमें सेवेंटी फाइव थाउजेंड का ट्वेंटी percent निकालना है तो हमें तो ये तो पता है कि सेवेंटी फाइव टू जा हो जाएगा वन हंड्रेड फिफ्टी, इतना पता होता है, पर उसका आंसर, एक्चुअल आंसर क्या होगा, वन हंड्रेड फिफ्टी होगा कि फिफ्टीन हंड्रेड होगा कि फिफ्टीन थाउजेंड होगा या फिर वन लाख फिफ्टी थाउजेंड होगा, क्या होगा, यहाँ हमें कंफ्यूजन होता है। तो इसके लिए आपको ध्यान रखना है कि सेवेंटी फाइव थाउजेंड में तीन जीरो होते हैं, एक जीरो कैंसिल हो गया। अब अगर हमें निकालना है ट्वेंटी percent तो सेवेंटी फाइव टू जा हो जाएगा आपका सेवेंटी, ट्वेंटी फाइव टू जा हो जाएगा आपका सेवेंटी फाइव टू।
अब हम देखते हैं एग्जाम्पल नंबर थर्ड। यहाँ क्या है, कुछ नहीं, percent को हटाया, ये जीरो से जीरो हमने कैंसिल कर दिया। फिर हम इसको क्या करेंगे, डबल करेंगे तो फिफ्टी हो जाएगा, इसको हाफ करेंगे तो दिक्कत होगी। तो अगर ये सेवन में फिफ्टी है तो करेंगे तो टू थ्री जा, टू सेवन जा और टू फाइव जा, इसको मल्टीप्लाई कर देना, जीरो है तो जीरो आएगा, फाइव फाइव जा हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, कैरी आपका आया टू, और फाइव सेवन जा thirty five plus two thirty seven, five three जा फिफ्टीन प्लस थ्री एटीन, यानी कि eighteen thousand seven hundred fifty आपका आंसर होगा। अब हम यहाँ पर इस एग्जाम्पल को सॉल्व करते हैं, देखेंगे काफ़ी इजी एग्जाम्पल ये भी है। अब यहाँ पर percent है लेकिन जीरो किसी भी तरफ नहीं है, तो जीरो कहाँ हटाएंगे, तो हमें इसको पूरा करना ही पड़ेगा। तो ऐसा कुछ नहीं है कि हमें अगर जीरो नहीं मिले हैं तो हम percent को पूरे ट्रेडिशनल रूप से ही करें, ऐसा कुछ नहीं है। हम क्या करेंगे, सिंपल देखेंगे कि अगर हम इसको हाफ कर दें तो हो जाएगा सेवनटीन और इसको हम डबल कर दें तो हो जाएगा वन हंड्रेड थर्टी। अब इसको मल्टीप्लाई कर दें, जीरो है तो जीरो आ जाएगा, थर्टीन सेवन जा होता है नाइन्टी वन, यानी कि कैरी आया नाइन, और थर्टीन वन जा थर्टीन प्लस नाइन आपको हो जाएगा ट्वेंटी टू। अब ये आंसर नहीं होगा क्योंकि इसकी मतलब इसका percent की वैल्यू होती है वन अपान हंड्रेड, यानी कि हंड्रेड कहाँ जाएगा, तो अगर नीचे हंड्रेड होता है तो आपको पता है कि डेसिमल का दो अंक आता है, यानी कि twenty two point one zero आपका आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से कुछ हम शॉर्ट ट्रिक्स का उपयोग करके percentage को डेली रूटीन में यूज कर सकते हैं और हमें किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम।